वृत्त की पाठों की श्रृंखला में इस पाठ से पहले हमने आपको वृत्त से संबंधित कुछ अंगों से परिचय करवाया, फिर हमने वृत्त से संबंधित कुछ आधारभूत परिभाषाएँ आपको बताईं। अब इस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए हम वृत्त के कुछ संबंधित अन्य तथ्य आपको बताते हैं और एक प्रमेय की ओर आपको ले जाते हैं। चलिए इस बात को हम शुरू करते हैं एक वृत्त लेके। यदि हम एक वृत्त लें और इस वृत्त में एक जीवा ले लें, अब यदि हम वृत्त के केंद्र से इस जीवा पर एक लंब डालें, ये केंद्र, लंब डालने की विधि तो आपको मालूम ही है कि आप इस तरह दो चाप लगाएँगे, फिर एक ये चाप और दूसरी चाप इस बिंदु से। अब यदि हम जहाँ ये दोनों चापें काटती हैं इस बिंदु को केंद्र से मिला दें तो जीवा पर हमें ये बिंदु मिल जाता है, इसको हम कहते हैं P। कोई भी नाम दे सकते हैं इस बिंदु को। अब देखें इस बिंदु की स्थिति A और B के संबंध में क्या है। P बिंदु A बिंदु से इतना दूर है। अब यही दूरी हम देखें B से, B से भी दूरी आपको उतनी मिली। क्या देखा आपने कि जब हमने वृत्त के केंद्र से कोई भी एक जीवा लेके उस पर लंब डाला तो इस लंब ने इस जीवा का समद्विभाजन कर दिया। तो इससे हमें एक तथ्य मिलता है कि यदि हम वृत्त के केंद्र से वृत्त की किसी भी जीवा पर एक लंब डालें तो वो डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। इस तथ्य को जानने की ये तो थी एक विधि कि हमने माप के ये देखा कि जो लंब हमने केंद्र से जीवा पर डाला, उस जीवा से और उस लंब से जो हमें बिंदु मिला वो जीवा के अंत बिंदुओं का मध्य बिंदु था, अर्थात उसने जीवा का समद्विभाजन कर दिया। आइए इसी बात को एक दूसरी विधि से समझें। हम एक बार फिर लेते हैं एक वृत्त। इस वृत्त में ये जीवा हमने ले ली PQ।
अब फिर उसी तरह आइए केंद्र से इस जीवा पर लंब डालें। अब यदि ये लंब जो हमने बनाया केंद्र ओ से, और ये बिंदु आया हमारे पास, मान लो इसको हम कहते हैं ए, इस लंब पर यदि हम वृत्त को मोड़ दें इस तरह, ये हमने वृत्त को इस लंब पे मोड़ दिया, तो आप क्या देखते हैं कि ये बिंदु दोनों एक दूसरे के ऊपर आ जाते हैं। ये बिंदु P और Q दोनों मिल जाते हैं यहाँ पर। तो इस तरह एक दूसरी विधि हमें मिली जिससे कि हम फिर इसी बात पर पहुँचे कि यदि हम वृत्त के केंद्र से किसी भी जीवा पर एक लंब डालें तो ये लंब उस जीवा का समद्विभाजन कर देता है। यही नहीं, इस बात को हम तर्क द्वारा भी सिद्ध कर सकते हैं। चलिए एक बार फिर वृत्त में हम एक जीवा लें। अब क्योंकि हम तर्क द्वारा सिद्ध कर रहे हैं, हम ये मान लेते हैं कि इस केंद्र ओ से हमने ये लंब इस पर डाला हुआ, अर्थात ये ओ पी जीवा ए बी पर लंब है। अब यदि मैं इस ओ और ए और ओ और बी को मिला दूं तो मुझे मिल जाती हैं दो त्रिभुज, एक ये त्रिभुज और दूसरी त्रिभुज इस साइड। इस तरफ ओ ए पी या ओ पी ए, अगर मैं इस त्रिभुज को बोलूँगा ओ पी ए तो इस त्रिभुज को बोलूँगा ओ पी बी। ये आप समझते हैं ना, संगतता का विचार करते हुए हम इन त्रिभुजों को बोलते हैं। अब इन त्रिभुजों में हम ये देख रहे हैं कि ये लंब है तो ये भी लंब हुआ, अर्थात दोनों कोण नब्बे अंश के हो गए। अब ये त्रिभुज और ये त्रिभुज बन गई समकोण त्रिभुज। त्रिभुज ओ पी ए और त्रिभुज ओ पी बी हो गई दो समकोण त्रिभुज। इन दो समकोण त्रिभुजों में ओ ए बराबर है ओ बी, भला क्यों? दोनों ही त्रिज्या हैं इसी एक वृत्त की, तो एक ही वृत्त की त्रिज्या होने से ओ ए ओ बी बराबर हो गए। और इन दो त्रिभुजों की, क्योंकि ये समकोण त्रिभुज हैं, ये हो गई इनके कर्ण, तो कर्ण बराबर हो गए। ओ पी त्रिभुज ओ पी ए में और ओ पी त्रिभुज ओ पी बी में सांझी भुजाएँ, तो सांझी भुजाएँ भी बराबर हो गई। तो आपने प्रमेय पढ़ रखी है पहले कि समकोण त्रिभुजों में यदि उनके कर्ण और एक एक संगत भुजा समान हो तो त्रिभुज हो जाती हैं सर्वांगसम। तो इससे हमें निष्कर्ष मिला कि त्रिभुज ओ पी ए सर्वांगसम है त्रिभुज ओ पी बी। यदि दो त्रिभुज सर्वांगसम हैं तो उनकी संगत अंक समान होंगे। तो इससे हम ये अभिप्राय निकालते हैं कि ए पी बराबर होना चाहिए बी पी, अर्थात पी ए बी का मध्य बिंदु है। तो एक बार फिर आपने देखा कि जब हमने तर्क द्वारा इसी स्थिति को देखा तो इस स्थिति में हमें फिर वही निष्कर्ष मिला कि वृत्त के केंद्र से वृत्त की किसी भी जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। ये तो आपने देखी एक स्थिति। अब हम देखना चाहते हैं इससे उल्टी स्थिति। उल्टी स्थिति से मतलब क्या? अब हम ये देखना चाहते हैं कि वृत्त का अगर हमारे पास केंद्र है और एक जीवा का मध्य बिंदु है, तो उस केंद्र को अगर हम जीवा के मध्य बिंदु से मिला दें तो हमें वहाँ से क्या तथ्य मिलता है। आइए इस क्रिया को करके देखें। इस जीवा ए बी का समद्विभाजक बिंदु निकाल लिया P। अब यदि हम P को इसके केंद्र से मिला दें, वृत्त के केंद्र से, तो हमें मिला ये रेखाखंड। अब देखना यह है कि ये रेखाखंड और जीवा आपस में कितने अंश का कोण बनाते हैं। यदि हम इसको रख के देखें यहाँ पर इस तरह, यह समकोणक है। समकोणक अर्थात ये कोण एक समकोण है। तो आप ये देखते हैं कि ओ पी जीवा ए बी पर लंब है। हमें एक और तथ्य मिला कि यदि हम किसी भी जीवा के मध्य बिंदु को वृत्त के केंद्र से मिला दें तो इस तरह मिलाने वाला रेखाखंड जीवा के साथ समकोण बनाता है। चलिए इसी बात को हम तर्क द्वारा फिर से सिद्ध करके देखें। हम लेते हैं एक बार फिर एक वृत्त, इसमें लीजिए जीवा।
ये वृत्त का केंद्र, इस जीवा का मान लिया हमने कि ये मध्य बिंदु है। इसमें हमें ये निकाल के दिखाने की आवश्यकता इसलिए नहीं है कि क्योंकि हम तर्क द्वारा इस बात को सिद्ध कर रहे हैं। तो ये P जीवा ए बी का मध्य बिंदु है। इस मध्य बिंदु को हम मिला देते हैं O के साथ। क्या सिद्ध करना है हमने? कि O P A B पर लंब है। ये दिखाने के लिए हम फिर दो त्रिभुज बना लेते हैं। अब हमें मिल गई त्रिभुज ओ ए पी और दूसरी त्रिभुज ओ बी पी। इन दो त्रिभुजों में आइए देखें कौन कौन से अंक समान हैं। ओ ए बराबर ओ बी, दोनों ही एक ही वृत्त की त्रिज्या हैं। ओ पी बराबर ओ पी, ये सांझी भुजाएँ हैं दोनों त्रिभुज की। क्या मैं ये लिख सकता हूँ ए पी बराबर बी पी? जी हाँ, ये इसलिए लिख सकता हूँ कि P हमने लिया है मध्य बिंदु ए बी का, तो ए पी और बी पी दोनों बराबर होंगे। तो इन दो त्रिभुजों में तीन भुजाएँ एक की संगत तीन भुजाओं के बराबर हैं। तो क्या कहेंगे हम? त्रिभुज ओ ए पी सर्वांगसम है त्रिभुज ओ वी पी के। अब यदि दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए तो हम यहाँ से ये कह सकते हैं कि इनके संगत अंग बराबर होंगे। अर्थात हम लेते हैं कोण ओ पी ए बराबर कोण ओ पी बी, कोण ओ पी ए बराबर कोण ओ पी बी। ये दोनों कोण कैसे हैं? एक ही रेखा पर ओ पी द्वारा।